हेलो दोस्तों, मैं Dr. S P Dey। आज मैं बात करूंगा coronavirus या covid19 जो आजकल चल रहा है उसके बारे में, और इस प्रसंग में मैं खास करके बात करना चाहता हूं जो आजकल यूट्यूब में बहुत एक डिबेट चल रहा है। दो चैनल है, एक है Dr. Biswaroop राय चौधरी का और एक है Dr. Education drparamjeetsingh का। तो दोनों में बहुत डिबेट है और दोनों का जो व्यूज़ है ये disease को लेके, इस पूरे pandemic को लेके, ये एक एकदम ही अपोजिट व्यूज़ है। तो अभी एक ऑनलाइन चैनल में इन लोगों को पास बिठा के पूछा भी गया बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर, क्या आपके व्यूज़ क्या है। तो ये व्यूज़ में इंटरव्यू में हम, हम लोगों ने जो देखा कि ऑपोजिट एकदम व्यू हो रहा है और कौन सही है कौन गलत है, इसमें Dr. Biswaroop का पल्ला भारी है बहुत ज़्यादा। <clears throat> तो उसी को कुछ बताने के लिए और उसी पॉइंट्स को, जिस पॉइंट्स के ऊपर उन लोगों में खास करके डिबेट है, उसी पॉइंट्स को थोड़ा सा नया करके मेरा जो एक्सपीरियंस है, स्टडीज़ है, वो आप लोगों से शेयर करने के लिए मैं ये वीडियो आप लोगों से, आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। और थोड़ा बड़ा हो सकता है क्योंकि बहुत सारे facts and figures and, uh, links को स्टडी करके मैंने ये वीडियो बनाने का कोशिश किया है। तो आप अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में शेयर कीजिएगा। तो पहले ही मैं, अ, thank you and respect देना चाहता हूँ दोनों बड़े यूट्यूबर्स को, जो है Dr. Biswaroop Roy Chowdhury and drparamjeetsingh। दोनों को मेरा रिस्पेक्ट है, दोनों मेरा बहुत सीनियर है। लेकिन जो डिबेट उन लोगों में है, मैंने एक चीज़ नोटिस किया है, इन दोनों में ही अपना अपना जो पॉइंट्स है, जो विचार है, उसको बहुत सुपरलेटिव डिग्री में प्रेजेंट करने का एक चाहत रहता है। तो ये तो उन लोगों का स्टाइल है। जो फर्स्ट पॉइंट उन लोगों में एक डिफरेंस आ गया है कि वेदर ये coronavirus जो covid19 disease करता है, ये नया कोई वायरस है या नहीं है। दोस्तों, अगर प्रैक्टिकली देखा जाए, जो आम आदमी है, कॉमन मैन, वो डर के बैठा है अपने घर में। एक तो है lockdown का माहौल और एक है मौत का डर, जो आज न्यूज़ चैनल्स में और सोशल मीडिया में दिखाया, दिखाया जा रहा है, या पूरा वर्ल्ड में जो सिनारियो है इटाली का या अमेरिका का और यूरोप का खास करके, इसको देख के कोई किसी के पास प्रैक्टिकली ये पॉइंट का बहुत ज़्यादा यूटिलिटी नहीं है कि ये जो वायरस है ये नया वायरस है या पुराना वायरस है। लेकिन मेडिकल साइंस में इसका बहुत सारा एविडेंस है कि कोई भी pandemic, खास करके जितने भी वायरल पेंडेमिक्स जैसे एच वन एन वन हो गया या कोई भी मार्स हो गया या सार्स हो गया, ये सब जब आउटब्रेक हुआ था तब साइंटिस्ट ने जो देखा था कि कोई भी नॉर्मल वायरस का जो स्ट्रेन, वायरस का ग्रुप है, उसी में से एक वायरस म्यूटेटेड करके एक डेंजर फॉर्म में अपना स्ट्रेन को, अपने जो जीनोम मटेरियल है, वायरल मटेरियल, उसको कन्वर्ट कर लेता है, तब जाके ये नया वायरस पैदा होता है जो लगभग है तो उसी ग्रुप का, जैसे covid19 जो coronavirus का स्ट्रेन कर रहा है लगभग उसी ग्रुप का है, लेकिन इसका सिम्टम्स या इसका जो सीवियरिटी है जो एक इंसान में ये disease क्रिएट करता है थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है। कभी-कभी इसमें कुछ डेथ रेशियो में या सिम्टम सफरिंग्स में चेंज आ जाता है। यही एक फैक्ट है कि एक वायरस अगर अपना स्ट्रेन चेंज करके नया कोई रूप में उसी उसी रूप के जो नया कुछ disease पैदा करे, जिसको हम लोग नाम दे दे के covid19 या S A R S, SARS या M E R S, M E R S, MERS, तो एक disease का तो हम लोग नोमेनक्लेचर कर देते हैं, लेकिन ये भी वो एकदम सही बात है कि जो वायरस है वो पृथ्वी में नहीं, नहीं नया नहीं है, उसका अटैक करने का वेपन जो है, जो अस्त्र उसके हाथ में आ गया है, वो नया हो चुका है और उससे थोड़ा ज़्यादा परेशानी इंसान को होगा, थोड़ा डिस्ट्रक्शन जो है ज़्यादा होगा, लेकिन वो चलाने वाला, जो वेपन को चलाने वाला, अस्त्र को चलाने वाला हाथ है वो पुराना ही है। तो वायरस तो नहीं है, नया नहीं है, लेकिन वायरस का अटैकिंग पावर एंड वायरस का जो वेपन है वो शायद नया है। इसी का ये पॉइंट का यही एक आंसर है। और जो हम लोग नेक्स्ट हम लोग जो पॉइंट में बहुत ज़्यादा हम लोग डर के बैठे हैं घर में कि इतना डेथ क्यों हो रहा है। हम लोग टीवी के सामने देख रहे हैं, हम लोग सोशल मीडिया पे देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा यूरोप में, खास करके इटली में, स्पेन में, इंग्लैंड में और यूएसए में, अमेरिका में बहुत ज़्यादा डेथ हो रहा है। इतना ज़्यादा डेथ हो रहा है, हम लोग हर रोज़ टीवी में देख रहे हैं। इसका क्या कारण है, इसको हम लोग कैसे रूल आउट करें और इसको हम लोग कैसे देखें कि सच्चाई क्या है। दोस्तों, पहले ही मैं एक आ जाता हूँ। देखिए, एक तो epidemic और pandemic तो है, एक disease तो है, जो नॉर्मल सीजनल इन्फ्लुएंजा या नॉर्मल फ्लू होता है, जब यूरोपियन या अमेरिकन कंट्री में लेट विंटर में या विंटर में इफेक्ट होता है, कभी-कभी तब भी ऐसा नॉर्मल सीजन में भी हो जाता है, लेकिन इस साल कुछ ज़्यादा हुआ है, इसी के लिए इतना ज़्यादा हम लोग डेथ रिपोर्ट आ रहा है। तो हम लोगों का डर का जो माहौल है उसको बढ़ा देता है डॉक्टर्स का डेथ। जो treatment कर रहे हैं coronavirus पेशेंट्स को, उनका क्यों डेथ हो रहा है? तब तो ये disease बहुत ही संक्रामक है और जो डॉक्टर उसको देख रहा है, नर्स जो देख रहा है, उसका डेथ हो रहा है, तो आम इंसान का तो होगा ही होगा। ऐसा एक माहौल बन चुका है। उसका आंसर क्या है दोस्तों? इसमें खास करके आप लोगों को देखना पड़ेगा डॉक्टर्स और नर्सेज एंड हेल्थ वर्कर्स जो हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं, बहुत सारे पेशेंट्स को लेके, जो ऑलरेडी उनके पास बहुत सारे पेशेंट्स थे और सडनली एक flu like illness, influenza like illness जैसे coronavirus हुआ, इसके लिए बहुत सारा पेशेंट्स नया उनके पास आ गए, तो उनको क्या हो रहा है, रेस्ट लेने का टाइम नहीं मिल रहा है। अगर आप दो तीन दिन या चार दिन ठीक से नींद ना ले, ले आपका नींद ठीक नहीं हो, आपको टाइम ना मिले खाने पीने का, खास करके रॉ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आपको खाने पीने का टाइम ना मिले, और उसके ऊपर से आप सीवियरली stress हो क्योंकि आप घर नहीं जा सकते हैं, आपके पास फैमिली से मिलने का टाइम नहीं आ रहा है, उन लोगों का हेल्थ के बारे में भी वो लोग कहीं फांस फंस ना जाए ये coronavirus के प्रॉब्लम में, ये भी आपको सता रहा है। ऐसा भी हो सकता है आपके फैमिली में कोई अफेक्टेड हो रहा है। इस हालत में एक डॉक्टर या नर्स को उस हॉस्पिटल में काम करना पड़ रहा है, तो उस टाइम में वो डॉक्टर या नर्स या हेल्थ वर्कर का immunity लेवल एकदम कम होना इजी है। तो उसका अगर वायरल अटैक हो गया तो उसमें उसका chances of severity of illness बहुत ज़्यादा हो जाता है और चांसेस ऑफ डेथ भी बढ़ जाता है। इसीलिए डॉक्टर्स का इफेक्ट्स होना बहुत इजी है, क्योंकि एक तो वो जो इन्फेक्शस एजेंट है उसके पास है, और दूसरा है कि वो जो immunity लेके फाइट कर रहे हैं वो immunity भी उनका due to stress and duty उनका कम हो चुका है। इसके बाद दोस्तों एक पॉइंट आता है death rate का, जो हम लोगों का <clears throat> हम लोगों ने देखा है कि इंटरव्यू में डॉक्टर सिंह एंड Dr. Biswaroop ने बहुत ज़्यादा इसके ऊपर डिबेट हुआ कि death rate क्या होता है। तो दोस्तों अगर ओवरऑल हम लोग death rate कैलकुलेशन करें कि अप टू ट्वेंटी थर्ड अप्रैल इंडिया में अफेक्टेड था twenty thousand four hundred seventy one और उसमें डेथ हुआ था सिक्स हंड्रेड फिफ्टी टू का। अगर इसको हम लोग क्रूड death rate में, मतलब कितना अफेक्टेड हुआ उसमें से कितना परसेंटेज का डेथ हुआ इसमें कन्वर्ट करें, जिसको हम लोग बोलते हैं क्रूड death rate, तब इंडिया में इसका death rate till twenty third April है थ्री पॉइंट वन परसेंट। अगर ऑल ओवर द वर्ल्ड में हम इसको कैलकुलेट करें तो लगभग ये आएगा up to twenty third April six point nine four percent. ये जो अवेलेबल डाटा है up to twenty third April Wikipedia में, उसके ऊपर पे मैंने कैलकुलेट किया है। तो एक तो हम लोग समझ रहे हैं कि इंडिया से ज़्यादा यूरोपियन या अमेरिकन कंट्रीज़ में इसका बहुत ज़्यादा डेथ हो रहा है। अगर इसको इसी के साथ हम लोग सीजनल जो फ्लू है, जो कॉमन कोल्ड हम लोग बोलते हैं, उसके साथ अगर कंपेयर करें डेथ रेट एंड और दूसरे पैरामीटर्स के ऊपर, तो हम लोगों का एक डाटा आता है जो मैंने लिया है, एक हेल्थ लाइन बोल के एक मैगज़ीन आता है ऑनलाइन, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। उसके साथ अगर कंपेयर करें तो सीजनल फ्लू हर साल 10 लाख से लेके 50 लाख वर्ल्ड वाइड पूरा दुनिया में आदमियों को अफेक्ट करता है और इसका डेथ एनुअली अप्रॉक्सीमेट होता है लगभग 3 लाख के आसपास पूरा दुनिया में। तो 2.91 लाख हर साल सीजनल फ्लू और कॉमन फ्लू में भी डेथ होता है। टू इसका ज़्यादा भी होता है 6 लाख तक, मतलब 3 लाख से 6 लाख तक सीजनल फ्लू या जो विंटर फ्लू है इसमें डेथ हो सकता है और होता भी है। इसका डेथ रेट अगर कैलकुलेट किया जाए तो इसका आता है 0.1% एंड ट्रांसमिशन रेट, मतलब एक फ्लू का आदमी, सीजनल फ्लू का आदमी 1.3 पर्सन्स को, मतलब एक से लेके 2 पर्सन्स को अफेक्ट कर सकता है। इसी के ऊपर पे बेस करके New England Journal of Medicine का एक लिंक मैं आप स्क्रीनशॉट अभी आएगा, आप लोग देख लीजिएगा। उसके ऊपर Dr. Biswaroop ने कमेंट किया है कि जो coronavirus है और जो covid19 disease है इसका भी डेथ रेट 0.1% है। तो दोस्तों अगर इस जर्नल का आर्टिकल को अच्छा से पढ़ा जाए, वहाँ पे लिखा गया है कि case fatality ratio of corona virus, ये जो coronavirus है इसका सीवियर एक्यूट जो सीवियर इन्फ्लुएंजा है उसके जैसा होता है, जिसका डेथ रेट 0.1% होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को एक बात समझ के चलना चाहिए, क्रूड डेथ रेट और केस फैटेलिटी रेट दोनों सेम नहीं है। केस फैटेलिटी रेट तब तक हम लोग देखते हैं जब तक कोई भी बीमारी चल रहा है लेकिन उसका एकदम पूरा बीमारी ख़त्म नहीं हो गया है वर्ल्ड में, अभी भी लोग सफ़र कर रहे हैं, नया नया पेशेंट्स इन्फेक्टेड हो रहे हैं, तब तक केस फैटेलिटी रेट चलता है। लेकिन उसके बाद अगर बीमारी एस्टेब्लिश्ड हो जाए, उसका पूरा एक साइकिल ख़त्म हो जाए, तब जाके उसका टोटल कितना अफेक्टेड हुआ था, कितना केस रिपोर्ट हुआ था, उसके ऊपर बेस करके कितना डेथ हुआ, डेथ रेट निकाला जाता है। तो अभी तक coronavirus एक नया बीमारी है, इसका continuous all over the world में स्प्रेड हो चुका है और ये रनिंग है, ये ख़त्म नहीं हुआ। तो इस इसको हम लोग अभी केस फैटेलिटी रेट अगर पकड़ के चले तो ये 0.1 परसेंट एक्यूट सीवियर इन्फ्लुएंजा का आएगा। यहाँ पे भी एक पॉइंट हम लोगों को देखना है, एक्यूट सीवियर जो इन्फ्लुएंजा है ये एक दूसरा टाइप का बीमारी है जहाँ पे सीवियर इन्फ्लुएंजा होता है और उसमें आपका डेथ कितना होता है। अगर coronavirus को ओवरऑल कैलकुलेट किया जाए तो उसमें तो 80 परसेंट एट्टी परसेंट जो पेशेंट्स होते हैं वो एसिम्टोमेटिक होते हैं, उसमें माइल्ड सिम्टम या कुछ भी सिम्टम्स नहीं आता है। लेकिन जो रिमेनिंग ट्वेंटी परसेंट होता है उसमें सीवियर हो जाने का चांसेस एंड उसमें डेथ रेट बढ़ जाने का चांसेस भी है और ये नेशन टू नेशन वेरी करता है। हम लोग इंडियन हैं, हम लोग इंडियन का एवरेज जो थ्री परसेंट है, या आप लोग जो जितने भी सोर्सेज है नेट में, यूट्यूब में, बहुत जगह पे टू परसेंट बोला गया है, तो टू टू थ्री परसेंट ही मान के चलेंगे। इसके बाद दोस्तों और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आता है जो बार बार Biswaroop और drparamjeetsingh के बाद बीच में बहस हुआ है कि टेस्ट को लेके, R T P C R test जो होता है उसमें फैलासी को लेके बात हुआ है, तो इसमें भी कॉन्फ्यूजन क्रिएट आप लोग मत रखिए दोस्तों, क्योंकि कोई भी मेडिकल टेस्ट खास करके खास करके ये जो लेटेस्ट टेस्ट है जैसे पीसीआर टेस्ट वगैरह, ये कभी भी हंड्रेड परसेंट प्रिसाइज नहीं होता है। ये हर टाइम इसका फैलासी का चांस रहता है। लेकिन कभी भी कोई pandemic अगर डिक्लेयर हो जाए, कभी भी कोई इन्फेक्शस disease अगर कुछ कम्युनिटी में आउटब्रेक हो जाए, तब टेस्ट करके और टेस्ट ना करके दोनों जो पेशेंट्स हैं जो सिम्टम्स प्रेजेंट करते हैं, या किसी का डेथ हो जाता है या किसी का सीवियर सिम्टम्स ग्रो कर जाता है, तब ये टेस्ट सिग्निफिकेंस उतना नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि disease का आउटब्रेक नहीं हुआ, disease का आउटब्रेक हुआ है और इसमें जो टेस्ट कन्वेंशनली हम लोगों का वर्ल्ड में चल रहा है उसी को हम लोग करेंगे। इसका प्रिसीशन, इसका फैलासी दूर करने का हम लोगों को फ्यूचर में बहुत टाइम मिल जाएगा, तब जाके हम लोग इसको ठीक करेंगे और अगर कुछ एरर रहा तो इसको हम लोग ठीक करेंगे। तो कभी भी अगर आप इन्फेक्शस disease में चले जाए तो इन्फेक्शस disease में अगर किसी को बुखार हो गया और उसको तीन दिन में डेथ हो गया, अनडायग्नोस्ड केस हुआ, अगर उस एरिया में डेंगू प्रिवेलिंग है तो हर कोई आम इंसान से लेकर डॉक्टर भी डाउट करेगा कि इसका डेंगू ही हुआ है। यही होता है कि कोई भी टेस्ट अगर हंड्रेड परसेंट उसको पकड़ के नहीं चले, लेकिन epidemic जब डिक्लेयर हो जाता है, सब कुछ को, सब केस को एक ही टाइप का सोचने में कोई भी हेल्थ वर्कर और कोई भी कॉमन मैन मजबूर हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे एक बात आ जाता है कि हम लोग आज जो टाइम में पूरा वर्ल्ड चल रहा है कि पूरा वर्ल्ड में lockdown है, घर से कोई निकल नहीं सकता है और सबके मन में और एक वहम सा बैठ गया, एक डर सा बैठ गया है कि क्या होगा, मुझको अगर coronavirus हो गया तो मुझको डेथ हो जाएगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक क्लियर पॉइंट क्लियर करना चाहता हूँ। अगर coronavirus का Death rate अभी हम लोग इंडिया में टू टू थ्री परसेंट मान के नहीं, मान के ही चले, फिर भी आपका अगर किसी को हुआ भी और जो सोच रहे हैं कि मुझको हो गया तो मेरा डेथ होगा कि नहीं होगा, तो दोस्तों इतना पैनिक होने का कोई भी डर मन में रखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बीमारी में 80 परसेंट को तो सिम्टम ही नहीं है, माइल्ड सिम्टम होता है, और रिमेनिंग जो 20 परसेंट होता है उसमें लगभग शायद 10 परसेंट को, मतलब 100 में से 10 को हॉस्पिटल में एडमिट होके वेंटिलेटर या आईसीयू में जाना पड़ता है। उसमें भी 2-3 आदमी का डेथ का चांस होता है, और वो भी अगर स्टडी आप लोग डाटा स्टडी करें इंटरनेट में तो आपको देखेगा, आप लोग देखेंगे कि बहुत ज़्यादा जो सी ओल्ड एजेड है, खास करके 60 या 70 के ऊपर के एजेड है, या जिनका बहुत इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड स्टेट है, जो इंसुलिन ले रहे हैं, स्टेरॉयड वगैरह ले रहे हैं, किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट है, कैंसर पेशेंट्स है, उन लोगों का डेथ का चांसेस बहुत ज़्यादा है। हेल्दी इंडिविजुअल्स जो है बिलो 50 के, उनका डेथ का चांसेस बहुत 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 ही कम होता है। तो इतना डरने का बात नहीं है। तो दोस्तों आप लोग बोलेंगे कि इतना lockdown क्यों, इतना दिन तक ये lockdown करके इकोनॉमी का जो प्रेशर पड़ रहा है देश के ऊपर, ये कैसे भरेगा, तो इसको कैसे ठीक करें और इसको क्यों किया जा रहा है। तो दोस्तों इसका एक ही आंसर है, हम लोग जो इंसान सीखते हैं हिस्ट्री से सीखते हैं, इतिहास से सीखते हैं, और इतिहास से जो हम लोगों ने देखा है वो डर हम लोगों के मन में बैठ गया है। ये डर जैसे आप जो ये वीडियो देख रहे हैं या जो टीवी के स्क्रीन के सामने है उनके मन में भी जैसा डर है, वैसे ही डर बैठ बैठा हुआ है जो भी राष्ट्र नेता है, प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर्स है किसी भी नेशंस के, किसी भी देश के, या कोई भी अगर पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट हो, वो डब्ल्यू एच ओ का भी हो, या एपिडेमियोलॉजिस्ट हो, या कोई भी पॉलिसी मेकिंग डॉक्टर्स हो कोई भी देश का, उसका मन में भी है। क्योंकि अगर हम लोग बारीकी से स्टडी करें, हम लोग देखते हैं कि 2009 और 2010 में स्वाइन फ्लू हुआ था, जिसका रिस्पॉन्सिबल जो वायरस था उसको हम लोग बोलते हैं एच वन एन वन। लगभग ये अफेक्टेड किया था डेढ़ लाख से पाँच लाख लोगों को। हांगकांग फ्लू जब हुआ था 1968 से लेके नाइन 1969 तक, एच टू एन टू जो वायरस था उसमें, तो अनटिल 72, 1972 तक ये चला था। इसमें 10 लाख लोग अफेक्टेड हुए थे।
और एशियन फ्लू जो हुआ था उसमें भी 1957 से लेके 58 तक एच टू एन टू बोल के चाइना से जो ओरिजिनेट हुआ था उसमें 20 लाख लोग अफेक्टेड हुए थे। सबसे ज़्यादा डर मेडिकल साइंस के किसी भी स्टूडेंट से लेके डॉक्टर या कोई भी पॉलिसी मेकर जो मेडिकल पॉलिसी कोई भी कंट्री का सेट करता है उसके मन में जो बैठा हुआ है, जो हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते हैं epidemics के हिस्ट्री में, वो है स्पेनिश फ्लू जो नाइनटीन एट्टी एटीन मतलब 1918 से लेकर 1919 तक चला था। लगभग डेढ़ साल तक ये फ्लू एक इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस वर्ल्ड में था, जिसमें उस टाइम के जो वर्ल्ड के पॉपुलेशन है उसके लगभग वन थर्ड मतलब तीन भाग का एक भाग अफेक्टेड हुआ था, जिसका अगर हम जोड़े तो 50 करोड़ आदमी को अफेक्ट किया था। और उसमें और ये 18 महीना मतलब डेढ़ साल में अपने आप वैनिश भी हो गया था और लगभग ऑल ओवर द वर्ल्ड 50 करोड़ में से 5 करोड़ आदमी का डेथ हुआ था। और इंडिया में भी ये जो स्पेनिश फ्लू था ये आया था सोल्जर्स, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म करके जो सोल्जर्स इंडिया में रिटर्न आ रहे थे उनके साथ इंडिया में आया और आ, आके ही कुछ ही महीनों में ये 17 करोड़ मतलब 17 करोड़ आदमी को इंडिया में अफेक्ट किया था और इसमें बहुत डेथ किया, बहुत 1.7 करोड़ लगभग डेथ इसमें हुआ था। तो दोस्तों ये सब जो मैंने डाटा है ये भी मैंने हेल्थ लाइन एंड विकीपीडिया से लिया है। विकीपीडिया को आप लोग जाके कोई भी देख सकते हैं और हेल्थ लाइन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। So fear is the key reason for all these arrangements. Lockdown कोई भी नहीं चाहता है और जो एडमिनिस्ट्रेशन इसको इम्प्लीमेंट करता है वो भी जानता है कि ये जो हम लोग कर रहे हैं इससे कॉमन मैन को परेशानी होगा। लेकिन lockdown का जो मोटो है, जो उद्देश्य से ये किया जाता है कि हम लोग को कुछ टाइम मिल जाता है कि हम लोग हॉस्पिटल्स को रेडी करें, मेडिकल स्टाफ्स को रेडी करें, उनको ट्रेनिंग दे और ये जो अगला वार आ रहा है कुछ महीनों तक या एक डेढ़ साल तक रहेगा उसको हम लोग कॉम्बैट करने का फोर्स को रेडी कर ले। इसी के लिए lockdown किया जाता है। और जो जितने भी मेजर्स है जैसे सोशल डिस्टेंसिंग लेके पर्सनल हाइजीन मेंटेन, ये तो आप लोग घर में करेंगे ही, लेकिन पूरा सबको सेंसिटाइज करने के लिए और सोशल डिस्टेंसिंग को भी अच्छा से प्रैक्टिस कराने के लिए भी ये lockdown ज़रूरी होता है कुछ महीने तक। और अगर पॉसिबल होता है तो ये टाइम पर उठा के स्ट्रेटेजिक जो lockdown होता है पार्ट बाय पार्ट या कंट्रोलेबल जो lockdown होता है उसको लागू किया जाता है। तो दोस्तों इसके ऊपर भी एक डॉक्टर एन Devdashan है जो पब्लिक Health एक्सपर्ट है और जो डब्ल्यू एच ए में काम कर चुके हैं और उनका एक अच्छा आर्टिकल है मेरे पास जिसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके देखिएगा।
उन्होंने बोला है कि आफ्टर कुछ वीक्स तक lockdown करके इंडिया के जैसे कंट्री में हम लोग को चाहिए कि जो हाई रिस्क ग्रुप है उनको क्वारंटाइन किया जाए और जो कॉन्टैक्ट्स है, जो पेशेंट्स है, उनके जो कॉन्टैक्ट्स है उसको टेस्ट किया जाए और उसको आइसोलेशन में लिया जाए और पेशेंट्स का अच्छा से treatment किया जाए। तो आप लोग ये मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाके पढ़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों लास्ट एक पॉइंट मैं आऊँगा जिसमें Dr. Biswaroop और drparamjeetsingh दोनों ने अच्छा से एक जगह पे आया और जो आउटकम हम लोगों को अच्छा लगा कि ये दोनों का एक सिमिलर पॉइंट है, वो है immunity बिल्डिंग। ये सब कोई आज बोल रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जी ने भी बोला है कि immunity बिल्डअप एक मात्र अस्त्र है जो आपको इस टाइप के epidemic disease से या प्रेजेंट आपका जो pandemic है इस सिचुएशन से आपको बचा सकता है, बीमारी को रोक भी सकता है और बीमारी ना हो, अगर हो भी जाए तो आप इजीली रिकवरेबल हो जाए, इसको हम लोग कर सकते हैं। तो इसका जो एक लिंक है, जो हम लोगों का देश का ayush मिनिस्ट्री है, उन्होंने आयुर्वेद एंड Homeopathy एंड यूनानी के बहुत सारे टिप्स एंड मेडिसिन दिए हैं जो आप लोग घर में इजीली ले सकते हैं। उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। एंड PM मिस्टर नरेंद्र मोदी का जो appeal है immunity boosting में ayush मेडिसिन यूज़ करने का, उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग लिख लीजिएगा। Biswaroop रॉय चौधरी कहाँ कहाँ करेक्ट हुए उसका मैंने एक सम अप किया है, वो भी आप लोग सुन लीजिए। उन्होंने जो वो बार बार बोला है कि मेनी वायरसेस, बहुत सारे वायरसेस है, किस किस को आप प्रोटेक्ट कीजिएगा, किस किस को lockdown कीजिएगा। ये सही है कि बहुत सारे वायरसेस है वो अफेक्ट करते हैं ह्यूमन रेस को टाइम बाय टाइम, जैसे मैंने बहुत सारे disease के बारे में बताया। लेकिन जो प्रेजेंट अगर वो आउटब्रस्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है तब उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ महीनों तक, कुछ हफ्तों तक ये मेजर्स लेना पड़ता है, क्योंकि अगर हम लोग ये मेजर्स नहीं लेंगे तो death rate और भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद आता है don't panic. हाँ दोस्तों, डॉक्टर बी एम हेगड़े का भी इंटरव्यू आ चुका है यूट्यूब पे, आप लोग देख सकते हैं। मैं उन, उसके ऊपर एक और वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए कि उन्होंने क्या कहा है, हिंदी में मैं बनाऊंगा। तो वो भी बोले हैं कि पैनिक करने का ज़रूरत नहीं है, 80% पर्सन्स जो है वो माइल्ड सिम्टोमेटिक होता है या सिम्टम्स भी नहीं होता है, उनको कोई treatment का ज़रूरत नहीं होता है। रिमेनिंग जो 20% है उसमें भी आधा का treatment सीवियर treatment का ज़रूरत होता है, दूसरे को 2-4 दिन हॉस्पिटल रहने में भी हो जाता है। तो पैनिक करने का ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं है कि होने से कोई मर जाता है, ऐसा कोई पैनिक। हाँ, इसका रैपिडली स्प्रेडिंग है, लेकिन टिल नाउ आज तक ये स्प्रेड एक से दो या तीन पर्सन को ही एक इन्फेक्टेड पर्सन कर सकता है, लेकिन इसका इतना स्प्रेड ऑलरेडी हो चुका है। इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे and after lockdown until problem एकदम केस जब तक जीरो ना हो जाए तो हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन जरूर करेंगे। और vitamin C and vegetables and दूसरे और जो आ, हम लोगों के जो डाइट के बारे में Dr. Biswaroop बता रहे हैं, ये डाइट बहुत ही अच्छा है, आप लोग इसको ज़रूर लीजिए। और ये डाइट एकदम प्रोटेक्टेबल है। आप विटामिन सी एक एस्टेब्लिश थ्योरी है, कोई भी वायरल डिजीज़ के लिए एक प्रिवेंटिव का रोल करता है। और जितने भी ayush के दवाई आप लोग ayush मिनिस्ट्री के जो गाइडलाइंस है उसमें आप लोग देख रहे हैं, उसको भी आप लोग ज़रूर लीजिए। वो भी एक बहुत सारा immunity boosting मेडिसिन है। और उसके बाद अगर किसी का भी हो गया तो उसके लिए treatment भी अभी एक डेढ़ महीना हो गया इंडिया में केसेस चल रहा है, तो बहुत सारे रिसर्च हो चुके हैं, ट्रायल हो चुके हैं, बहुत सारे अच्छा अच्छा treatment के पॉसिबिलिटीज़ उठ के आए हैं, जो एस्टेब्लिश तो नहीं हुआ है कि इसका यही treatment है, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ एनहांसिंग हो रहे हैं। और अभी जो भी पैथी है एलोपैथी, Homeopathy, आयुर्वेद में, जो पहला जो सीनरियो है डेढ़ साल डेढ़ महीना पहले का जो treatment नहीं था सब कोई बोल रहा था, अभी सब कोई कोशिश करने के बाद उसको फल मिल रहा है, treatment हो रहा है। तो आपको एकदम ही डरने का ज़रूरत नहीं है, आप लोग देखते रहिए। और मेरे वीडियो को अगर अच्छा लगे तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अगर आप मेरा चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।